PHRASAL VERB हम पढ़ने जा रहे हैं वो है कम के ऊपर। कम का मतलब आना होता है, जो एक इंट्रांजिटिव वर्ब है, इसके बाद कोई ऑब्जेक्ट नहीं आता। लेकिन इसके साथ अगर मैं अलग-अलग प्रीपोजिशन या एडवर्ब पार्टिकल्स लगाता हूं तो इसकी मीनिंग बदल जाते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पे बोलता हूँ कम अक्रॉस, तो कम अक्रॉस का मतलब क्या हो जाता है? कम अक्रॉस का मतलब ये ट्रांजिटिव बन जाता है, इसका मतलब टू मीट हो जाता है, मिलना। तो इसके साथ आपको कोई प्रीपोजिशन नहीं लगाना है बाद में। कम अक्रॉस विद अगर बोल देते हैं तो इसका मतलब गलत हो जाएगा। अचानक किसी व्यक्ति या किसी वस्तु से टकराना, अचानक, तो इसलिए अचानक वर्ड, सडन वर्ड का भी यूज इसमें नहीं करना है आपको। अगर मैं यहाँ पे come down upon या come down on कह देता हूँ तो इसका मतलब हो जाता है कि किसी को आप बहुत बुरी तरीके से डांट फटकार रहे हैं या किसी को किसी के गलत कार्य के लिए उसको आप दंडित कर रहे हैं। सही है। अगर मैं यहाँ पे come off लगा देता हूँ तो इसका मतलब succeed करना होता है, सफल हो जाना हो जाता है। अगर come आफ्टर कहता हूँ तो इसका मतलब होता है कि आप किसी के पीछे हैं, यानी कि आप अनुसरण कर रहे हैं, जैसे रन आफ्टर होता है, गो आफ्टर होता है। लेकिन अगर मैं come before कहूँ तो क्या आप गेस नहीं कर सकते हैं? come before का मतलब के पहले आना। और अगर मैं यहाँ come apart कह देता हूँ तो इसका मतलब क्या हो जाता है? come apart अगर बोल देते हैं तो इसका मतलब हो जाता है टूट के अलग हो जाना। come apart अगर बोलते हैं तो इसका मतलब होता है टूट के अलग हो जाना। सही है। come to know अगर बोलते हैं तो इसका मतलब होता है मालूम चलना। come down नीचे आना, तो come up ऊपर आना। तो अगर मैं यहाँ पे बोलता हूँ, अगर मैं यहाँ पे बोलता हूँ come down नीचे आना, तो come up का मतलब क्या हो जाएगा? ऊपर आना। अगर मैं यहाँ पे come up बोलता हूँ इसका मतलब ऊपर आ जाना हो जाता है। सही है। लेकिन come down with अगर मैं बोल दूँ यहाँ पे तो इसका मतलब अलग हो जाएगा। अगर come down with बोल देते हैं तो संक्रमित हो जाना कोई रोग से। come out का मतलब साबित होना होता है, come out। तो अलग अलग PHRASAL VERB के अलग अलग मीनिंग होते हैं। तो मैं 10 क्वेश्चन दे रहा हूं और 10 पे आप प्रैक्टिस करेंगे। पहला सवाल जो आपके सामने है कि मैं अपना खोया हुआ वॉलेट मुझे मिल गया आज सुबह, यानी कौन सा वॉलेट जो मैंने पहले कभी खो दिया था, आज मुझे वो मिल गया। तो यहाँ पे कौन सा प्रीपोजिशन या एडवर्ब पार्टिकल लगाएंगे ताकि इसका सही अर्थ निकले। तो यहाँ पे अगर आप कम अक्रॉस बोल रहे हैं, मैंने बोला कम अक्रॉस मतलब अचानक कोई खोई चीज़ को प्राप्त करना, अचानक कोई बिछड़े हुए दोस्त हैं, कोई भी व्यक्ति है जो अचानक बिना प्लानिंग के आपसे उनकी मुलाकात हो जा रही है, तो ये ध्यान रखें कि कम अक्रॉस के साथ विद लगा के बार बार गलती करता है या कम अक्रॉस विद के साथ सडन, सडनली का प्रेसेस के ऐप को क्यों परचेज करना चाहिए, क्यों पेन ड्राइव और गूगल ड्राइव को यूज करना चाहिए, एक नज़र में आप इसके सारे किताबों को, बुक्स को और इसके कंटेंट जो आपको मिलेंगे ग्रामर, वोकैब्स, राइटिंग और रीडिंग पे, इस पे भी एक नज़र डालें। जो करके भी गलती की जाती है। तो कम अक्रॉस यहाँ सही होगा। जरा दूसरा क्वेश्चन देखिए, दूसरा है उसके नेबर उसके शरारतों के लिए उसे क्या करते हैं, दंडित करते हैं या डांट डांटते फटकारते हैं। तो डांटने फटकारने के लिए क्या हो जाएगा, आगे देखिए ब्लैंक के पहले और बाद में। ब्लैंक के पहले कम है, बाद में अपोन है। तो आपको पता है ना कि come down on या come down upon बोलते हैं, तो इसका मतलब हो जाता है किसी को डांटना, फटकारना बुरी तरीके से या दंडित करना। Come down on, तो ब्लैंक जब भी हम भरते हैं तो उसके पहले वाले वर्ड और बाद वाले वर्ड को हमेशा देखते हैं। तो थोड़ा सा मेहनत करिए। PHRASAL VERB वोकैब्स की कड़ी में सबसे डिफिकल्ट चीज़ है और इसमें थोड़ा सा टाइम देना होगा। मैंने बोला है कि 20 PHRASAL VERBS के आपके क्लास देंगे जिसमें पूरा PHRASAL VERB आपका क्लियर हो जाएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये सब का हिंदी मीनिंग के साथ भी लिखा है, उसको भी ज़रूर देखेंगे। और डिस्क्रिप्टिव क्लासेज जैसे शाम में मैं लेता था वैसा मैं शुरू कर दूंगा कल से। डिस्क्रिप्टिव क्लासेज भी चलेगी शाम आठ आठ बजे से और वो लाइव मैं लूँगा उसका। अब जरा देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगर इसने आपने बनाया है come down upon यानी किसी को दंडित करना, आप नोट आ, कर भी सकते हैं अपने नोटबुक में इसको। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन देखिए, वह नाम शोहरत और पैसे के पीछे जा रहा है। तो किसी चीज़ का पीछा करना, इसके लिए आप बोलते हैं कम आफ्टर। कम आफ्टर का मतलब परस्यू करना होता है, फॉलो करना होता है। रन आफ्टर भी हो सकता है और तेजी से फॉलो करना। गो आफ्टर किसी के पीछे पड़ जाना, किसी किसी के पीछे जाना, तो इसका मतलब हो जाता है परस्यू करना। तो यहाँ पे अगर कम आफ्टर आपने लगाया है क्वेश्चन नंबर थर्ड में तो ये बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए दोस्तों, यहाँ पे है कि वह बहुत कोशिश कर रहा था अपने लिए अपने पसंद का ड्रेस खरीदने का, लेकिन वह ऐसा करने में सफल नहीं हुआ। तो क्या होना चाहिए इसमें? तो यहाँ पे हो जाएगा आपका come off. come off का मतलब क्या हो जाता है? सफल होना। कोई काम को करने में सफल होना, इसको हम come off बोलते हैं। तो इस तरह से ये हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ का बी आंसर जो है बिल्कुल सही है। अब क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, the farmers came the non venomous snake with the spears. भाले के साथ आक्रमण किया किसानों ने आ, उस सांप पे जो जिसमें जहर नहीं था, जहर रहित था। जहर वाले को कहते हैं वेनोमस और नॉन वेनोमस जहर रहित हो जाएगा। तो बताइए इसमें कौन सा हो जाएगा? तो किसी पे अटैक करना, तो अगर आप किसी पे अटैक करते हैं तो कम के साथ एट लगाना है, यानी हमला करना या किसी को उत्प्रेरण करना। जैसे अगर हम कह रहे हैं why are you coming at me, मतलब आप मुझे क्यों सता रहे हैं। Why do you attack on him, क्यों आप उस पर हमला करते हैं। तो come at का मतलब हमला करना हो जाएगा, अटैक करना हो जाएगा। सही है।
और सरफेस मीनिंग तो हमेशा याद रखिएगा। जैसे अगर मैं कह रहा हूँ he is coming at his village, तो come at का मतलब आना भी हो जाएगा, और come at का मतलब हमला करना। तो इनर मीनिंग सरफेस मीनिंग दोनों समझना है। अब जरा देखिए question number six. Question number six में है दोस्तों, you will come cough and cold, मतलब आप सफर कर सकते हैं, पीड़ित हो सकते हैं कफ एंड कोल्ड से इस ठंडे मौसम में। तो come down with अगर आप बोलते हैं तो come down with का मतलब संक्रमित होना होता है किसी बीमारी से। तो come down with यहाँ पे ये बिल्कुल सही है, याद रखिएगा, एग्जाम के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं इन बिटवीन, इन बिटवीन, मैं मीनवाइल, मैं आपको एग्ज़ाम में एसएससी और सीपीओ का एग्ज़ाम जो आने वाला है, सीपीओ का तो मार्च में होने वाला है आपका मेन का, तो सीपीओ और एसएससी के हिसाब से मैं एरर का, जिसमें टॉपिक वाइज जैसे नाउन में कितने क्वेश्चन आए हुए हैं सीपीओ में, एसएससी में, प्रोनाउन में कितने आए हैं, इसका भी एक सीरीज मैं पाँच फरवरी से शुरू करने वाला हूँ। तो जो सीपीओ मेन के लिए बच्चे हैं उनके लिए भी फ़ायदेमंद होगा, और जो SSC CGL प्री के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए फ़ायदेमंद होगा, और बाकी बैंक पीओ वगैरह के लिए भी होगा। एग्जाम में पूछे गए क्वालिटी क्वेश्चन जो होते हैं उनका डिस्कशन से आपको बहुत लाभ होगा, आप अपना अप्रोचेज डेवलप कर पाएंगे, मेरे अप्रोचेज को आप समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे देखिए, you will come down with, come down with का मतलब कफ एंड, अ, संक्रमित होना। अगला क्वेश्चन देखिए, वह बहुत ही दयालु और हेल्पफुल नेचर का, अ, साबित हुआ। तो साबित होने का क्या होता है? तो साबित होने का होता है come out. come out का मतलब साबित होना। जैसे मैं किसी को उम्मीद कर रहा हूं कि वह बदमाश है, लेकिन पता चला कि वो तो बहुत ही जेंटल है, तो हम यहाँ पे कम आउट, जैसे he came out to be a very helpful person, he came out to be very genius person, तो यहाँ पे केम आउट का मतलब साबित होना होता है। क्वेश्चन नंबर एट है कि बहुत सारे वॉलेंटियर्स जो अपने इच्छा से, अ, आगे आए ट्रैफिक कंजेशन यानी यातायात में जो जाम था उसको निपटाने के लिए। तो यहाँ पे अगर अपने इच्छा से आगे आते हैं तो कम फॉरवर्ड हो जाता है। कम फॉरवर्ड मतलब आगे आना कोई मदद के लिए, तो कम फॉरवर्ड का प्रयोग अगर आपने यहाँ पे किया है तो ये बिल्कुल सही है, कम फॉरवर्ड। अब जरा देखिए question number nine. Question number nine देखिए, हाल ही में of late adverb of time है, तो हाल ही में मुझे आ, उस उनके डिमाइज का मतलब मृत्यु होता है, उनके सडन डिमाइज के बारे में, डिमाइज का मतलब होता है मृत्यु, वो छुप रहा है, मैं यहाँ लिख देता हूँ। उनके मृत्यु के बारे में, उनके अचानक मृत्यु के बारे में मुझे पता चला, तो इसमें हो जाएगा come to know. Come to know का मतलब मालूम चलना, कम टू नो। सही है दोस्तों।
चलिए अगला देखिए, I will come on his carelessness, मतलब मैं उसके लापरवाही के लिए उसे दंडित करूंगा या बहुत ज़्यादा फटकार लगाऊंगा। तो अभी मैंने आपको बताया था कि आगे ऑन और अपॉन लिखा है, यहाँ come down on लिखेंगे। किसी के गलत व्यवहार के लिए आप क्या करेंगे, डांटेंगे, फटकारेंगे, दंडित करेंगे, तो come down on या come down upon का प्रयोग करेंगे। चलिए तो फिर कल से आपका डिस्क्रिप्टिव क्लासेस भी चालू कर रहे हैं और आपका वोकेबलरी का जो चल रहा है वो क्रमशः चलता रहेगा। तो कल रात से आप डिस्क्रिप्टिव के लिए भी तैयार हो जाइए और ये वोकेबलरी का सेशन जैसे चल रहा है वैसे चलता रहेगा। और 5 फरवरी से मैं जो शुरू करूँगा वो ये एग्जाम में पूछे गए सवाल हैं एसएससी प्री मेन या सीपीओ में, प्री मेन में, उनको common error parts of speech का, हर एक पार्ट्स ऑफ स्पीच को अलग-अलग करके आपसे प्रैक्टिस करेंगे 5 फरवरी से। तब तक अपना ख्याल रखेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।